अपने कारेकाल के दौरान आये अनुभो को शब्दों में पिरोकर ADG जेल सुनेल रामानन ने कॉप्स इन कॉंग मायर नामक पुस्तक लिखी है बद्भार को पुस्तक का विमोशन पुलीस आयुक्त अमितेश कुमार के हाथों किया गया अपनी पुस्तक की जानकारी देती हुए रामानन ने कहा कि इसका कोई भी किरदार सिंगहम और सुपरकॉप जैसे फिल्म हिरो का नहीं ये उन सामान ये पुलीस कर्मियों के अनुभो और व्यथा पर आतारिथ है अपनी कारिकाल के दोरान पुलीस अधिकारियों और कर्मचारियों को कोई तरह के अच्छे और पूरे अनुभो आते है इस तरह के अनुभो और चुरूती आप पुलीस को ही मिलती है किताब लिखना जित्मा कठीने उसे ज़्यादा कठीन प्रकाशक मिला है सीपी आमितेश कुमार ने कहा कि देश और समाज की सेवा सबसे बड़ा कारिया है पुलीस को अपना शौक पूरा करने का समय नहीं मिलता ऐसे में पुस्तक लिखना ज़्यादा चुरूती भड़ा काम है रामानंग ने बहुत संदर पुस्तक लिखनी है इसे लिखने के लिए उन्हें काफी परिश्रम करना पड़ा है इस पुस्तक को लिखने में उन्हें साथ वर्ष का समय लगया अभिश्य में अन्हें पुस्तक जल्जी टकाशिक होगी आईजी रेंच, चिरनजीवी प्रसाद, आईडीजी निलेश भरने, नविंचर रवेड़ी और डिस्टीपी गजनन राजमा ने इस समय प्रमुक रूप से उपस्तित थे कामेरा परिसर्डाश कमान मोड के साथ अभिशिक पांसे के रिपोर्ट इंडीज से निलेश नाख पोर